English reading के वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम English newspaper हो या नॉवेल हो या कोई भी जो English टेक्स्ट है उसे पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो आज एक न्यूज़ पढ़ते हैं। न्यूज़ है, retired TN professor to walk for clean electoral system. Retired TN professor, TN means Tamil Nadu के एक प्रोफेसर है। टू वॉक फॉर, ये वॉक करेंगे मतलब चलेंगे, मतलब पदयात्रा करेंगे। किस लिए? Walk for clean electoral system, मतलब हमारा, हमारे देश का जो चुनावी तंत्र है ये क्लीन होना चाहिए। इसके बारे में कुछ लोगों में जागृति लाने का ये प्रयास करेंगे। तो चेन्नई की न्यूज़ है। अब इन सेंटेंसेस को मेरे बाद दोहराइए। Retired TN professor to walk for clean electoral system. अब न्यूज़ में आगे है, a retired professor and former head of political science of Madras University doctor Ramu Manivannan will undertake a padayatra from Kanyakumari to Chennai. अब देखिए, अ रिटायर्ड प्रोफेसर, ये कौन है? ये एक रिटायर्ड प्रोफेसर है। एंड फॉर्मर हेड, और पुराने मतलब भूतपूर्व प्रमुख है, of political science of Madras University. Madras University के पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के मतलब राज्यशास्त्र विभाग के भूतपूर्व प्रमुख है। डॉक्टर रामू मणिवन्नन, डॉक्टर इनका नाम है। Will undertake a padayatra, ये क्या करेंगे? पदयात्रा करेंगे। पदयात्रा तो English वर्ड नहीं है, ये भारतीय वर्ड है, बहुत से सारी Hindi में और बाकी भी भाषाओं में हमारे यहाँ पदयात्रा ही उसको लिखते हैं। Will undertake a padayatra means वो पदयात्रा करेंगे। अंडरटेक का मतलब यहाँ पर उसको स्वीकारना, उसकी जिम्मेदारी स्वीकारना, या फिर वो परफॉर्म करेंगे, पदयात्रा परफॉर्म करेंगे, पदयात्रा में चलेंगे। Will undertake a padayatra from Kanyakumari to Chennai, Kanyakumari से चेन्नई तक ये चलेंगे। आप इस सेंटेंस को मेरे साथ में रिपीट कीजिए। A retired professor and former head of political science of Madras University, Doctor Ramu Manivannan will undertake a padayatra from Kanyakumari to Chennai. The yatra is to educate the people of Tamil Nadu against the culture of freebies during elections and to make people understand that votes were their rights and that it should not be exercised in exchange for money or other freebies. इसका मीनिंग है the yatra is to educate the people of Tamil Nadu. ये जो यात्रा है, पद यात्रा है, ये जो वॉक है, ये यात्रा क्यों है? The yatra is to educate the people, ये लोगों में जागृति लाने के लिए, लोगों को सिखाने के लिए, तमिलनाडु के लोगों को कुछ सिखाने के लिए ये यात्रा है। क्या सिखाना है? Against the culture of freebies. ये जो फ्रीबीज का कल्चर आजकल राजनीति में चल पड़ा है, लोगों को फ्री में कुछ बांटना है, बांटते हैं पार्टियां, कुछ उम्मीदवार लोगों को रिश्वत देते हैं, कुछ फ्री में बांटते हैं, तो ये हमारा अल्टीमेटली देश का इसमें नुकसान है। इसलिए लोगों में ये जागृति लाने के लिए डॉक्टर मणिवन्नन ये एक पदयात्रा कर रहे हैं। And to make people understand, और, और टू मेक पीपल अंडरस्टैंड मतलब लोगों को ये, लोगों को ये समझ में आना चाहिए that votes were their rights, कि ये जो हम लोग वोटिंग करते हैं, ये वोट जो है ये हमारा अधिकार है, इसका दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, इसका गलत प्रयोग नहीं होना चाहिए। And that it should not be exercised, ये जो वोट देने का अधिकार है ये ऐसा एक्सरसाइज नहीं होना चाहिए, ऐसा इसका वापर नहीं होना चाहिए इन एक्सचेंज फॉर मनी और अदर फ्रीबीज। वोटिंग के समय पैसे लेकर वोट देना, एक्सचेंज फॉर मनी, पैसे के बदले वोट देना, इस तरह से ये नहीं होना चाहिए। That it should not be exercised in exchange for money, पैसे के बदले में, पैसे के एवज में ये नहीं होना चाहिए फॉर मनी और अदर फ्रीबीज। और पैसा और बाकी भी जो फ्री में कुछ चीज़ें मिलती है आजकल बांटी जाती है, उसमें ये अपने वोट का अधिकार जो है उसमें लोगों ने ऐसा बेचना नहीं चाहिए। तो आप मेरे साथ दोहराइए। The yatra is to educate the people of Tamil Nadu against the culture of freebies during elections and to make people understand that votes were their rights and that it should not be exercised in exchange for money or other freebies. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया लाइक करें और शेयर करें।